Hi guys, my name is Adnan Khan and welcome back to my YouTube channel. So guys, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लोराइड शिफ्ट के बारे में, जिसे हम हैमबर्गर फिनोमिनन भी कहते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो ये क्या होता है, exchange of chloride ion for a bicarbonate ion in RBC membrane to maintain the ionic balance within the RBC and plasma is called chloride shift. यहाँ पर ये जो डेफिनेशन है, ये कहना क्या चाह रही है, ये तुम्हें अभी थोड़ी देर में बस समझ में आ जाएगी। देखो यहाँ पर मैंने बनाई है इस तरीके से एल्वियोलाई, ठीक है, समझने की कोशिश करना। यह है हमारा एल्वियोलाई साइट, एल्वियोलाई साइट, और मैं यहाँ कहीं बना देता हूँ टिश्यू साइट। यह है हमारी tissue site. Okay, alveoli site में क्या होती है, ऑक्सीजन ज़्यादा होती है, जो ट्रांसपोर्ट कहाँ करवानी होती है हमें, टिश्यू साइट में ट्रांसपोर्ट करवानी होती है। और टिश्यू साइट पे क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा होती है, जो हमें कहाँ ट्रांसपोर्ट करवानी है, एल्वियोलाई पे ट्रांसफर करवानी है, जिससे क्या होगा, जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो वापस चली जाएगी एयर में, और जो ऑक्सीजन है वो टिश्यू को, टिश्यू यूटिलाइज कर लेगा ऑक्सीजन को, ठीक है। अब इनको ट्रांसपोर्ट कौन करवाता है, मेनली जो ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट होती है वो किसके थ्रू होती है, आरबीसी के थ्रू होती है। तो मैं यहाँ पर एक आरबीसी बना देता हूँ इस तरीके से। तुम्हें पता होगा जो आरबीसी होता है हमारा वो बाय कॉनकेव होता है। तो ये यहाँ पर मैंने एक बाय कॉनकेव आरबीसी बना दिया है। अब आरबीसी के अंदर क्या होता है प्रेजेंट, आरबीसी के अंदर हीमोग्लोबिन प्रेजेंट होता है। लेकिन एक बात ध्यान रखना, जो आरबीसी के अंदर हीमोग्लोबिन प्रेजेंट होता है ये कभी भी अकेला नहीं होता, ये प्रेजेंट होता है हाइड्रोजन के साथ में, मतलब ये एच एच वी की फॉर्म में प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो यहाँ पर थी मेरे पास ऑक्सीजन। ऑक्सीजन क्या होगा, अब इसके अंदर एंटर कर जाएगी बाय डिफ्यूजन, बाय डिफ्यूजन ये आरबीसी के अंदर एंटर कर जाएगी। अब एंटर करने के बाद ये किससे बाइंड करती है, हीमोग्लोबिन से बाइंड करती है, ठीक है। तो अब क्या करेगी, हीमोग्लोबिन से बाइंड करेगी और क्या बना देगी, एच बी ओ टू, और साथ ही साथ में जो H plus था ये अलग हो जाएगा। बात समझ आ रही है। तो यहाँ पर हमारा H plus अलग हो गया। अब ये जो एच बी ओ टू है, मतलब जो ब्लड है पूरा मतलब ट्रेवल करेगा हमारे आर्टरी वेंस के अंदर, और कहाँ पहुंचेगा, ये पहुंचेगा टिश्यू साइट पर। तो यहाँ आ गया हमारा H B O two tissue site पर। अब यहाँ आने के बाद ये ब्रेक होता है किसके अंदर, H B plus O two में, और जो ओ टू होती है, ऑक्सीजन होती है, ये टिश्यू साइट में चली जाती है। इस तरीके से ये पहुंच जाती है टिश्यू साइट में। तो इस तरीके से ट्रांसपोर्ट होता है ऑक्सीजन का, ठीक है। अब हम बात करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड की। जो कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट होती है टिश्यू साइट में, ये कहाँ पर आती है, ये आरबीसी में आती है। इस तरीके से ये आ जाती है आरबीसी के अंदर, ठीक है, अभी आरबीसी के अंदर आ गई। आरबीसी के अंदर क्या प्रेजेंट होता है? वाटर प्रेजेंट होता है। हीमोग्लोबिन के साथ में यहाँ पर वाटर भी प्रेजेंट होता है। तो ये क्या करती है? वाटर से रिएक्ट कर जाती है। ठीक है, जब कार्बन डाइऑक्साइड वाटर से रिएक्ट कर जाती है तो ये बनाती है एक एसिड जिसका नाम है कार्बोनिक एसिड H2CO3। H2CO3 बन गया H2CO3। अब ये जो H2CO3 बनता है ये क्या है? एसिड है। एसिड क्या करती है? H प्लस को डोनेट करती है। तो ये ब्रेक होती है, किसके अंदर ब्रेक होती है? ये ब्रेक होती है एक तो H प्लस में, ठीक है, और साथ ही साथ में ये ब्रेक होती है H plus plus HCO3 minus bicarbonate ion में। तो ये H प्लस में ब्रेक होती है, साथ ही साथ में बाइकार्बोनेट आयन में ब्रेक होती है। कौन सी? हमारी कार्बोनिक एसिड, जो किससे बनी? H2O और कार्बन डाइऑक्साइड के मिलने से बनी। तो ये ब्रेक हो गई H प्लस में और बाइकार्बोनेट आयन में। अब ये जो H प्लस बना यहाँ पर, ये यूटिलाइज कौन कर लेगा? Hb इसको यूटिलाइज कर लेगा। ठीक है, जब इसको Hb यूटिलाइज कर लेगा तो ये क्या करेगा? फिर दोबारा से यहाँ पहुंच जाएगा और दोबारा से एक ऑक्सीजन को लेकर आएगा। बात समझ आ रही है? अब ये जो हमारे पास बाइकार्बोनेट आयन बना, ये क्या करता है? ये क्या है? हमारी आरबीसी है और ये बाहर क्या है? हमारा प्लाज्मा है। ठीक है, ये बाइकार्बोनेट आयन बाहर निकल जाता है आरबीसी से, कहां पर? प्लाज्मा में। HCO3 माइनस बाहर निकल जाता है प्लाज्मा में। ठीक है, अभी प्लाज्मा में ही मूव करते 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 एल्वियोलाई साइड तक पहुंचता है, लेकिन डायरेक्ट बाहर नहीं निकलता। ये दोबारा से एंट्री लेता है कहां पर? आरबीसी के अंदर। इसने दोबारा एंट्री ली आरबीसी के अंदर। ठीक है, और यहाँ पर जो H प्लस बना था, बचा था, मतलब इससे जो H प्लस ब्रेक हुआ था, ये इससे रिएक्ट कर कर बना लेता है फिर दोबारा से कार्बोनिक एसिड H2CO3 बना ली। अब इसने जो H2CO3 बनाई है, ये फिर दोबारा से ब्रेक होती है। मैं ऊपर एरो लगा देता हूँ इसका यहाँ पर। ये फिर दोबारा से ब्रेक होती है किसके अंदर? कार्बन डाइऑक्साइड के अंदर और साथ साथ में वाटर के अंदर ये दोबारा से ब्रेक होती है। जब ये दोबारा से ब्रेक होगी कार्बन डाई और वाटर के वाटर में, तो जो कार्बन डाइऑक्साइड है ये दोबारा कहाँ चली जाएगी? एल्वियोलाई में चली जाएगी। और जो वाटर है, वाटर दोबारा से रीयूज हो जाएगा दोबारा से कार्बन डाइऑक्साइड लाने के लिए। बात समझ आ रही है? जरा दोबारा समझना सारी चीज। एल्वियोलाई साइड पर ऑक्सीजन ज्यादा था, टिश्यू साइड पर कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा थी, तो बाय डिफ्यूजन जो ऑक्सीजन था वो आरबीसी के अंदर आता है। ऑक्सीजन क्या करता है? टिश्यू के पास जाता है। टिश्यू क्या करता है? इसका यूटिलाइज करता है और एनर्जी प्रोड्यूस करता है। तो लेकिन ट्रांसपोर्ट कौन करेगा इसको? आरबीसी ट्रांसपोर्ट करेगा। तो ये रखा हमारा आरबीसी। अब जो ऑक्सीजन थी वो कहाँ जाती है? ऑक्सीजन जाती है हमारी आरबीसी के बाय डिफ्यूजन। तो वहां पर जो हीमोग्लोबिन प्रेजेंट होता है ये ऑक्सीजन से बाइंड करके बनाता है HbO2, साथ में एक अपना H प्लस आयन छोड़ देता है।
अब ये जो H P O, H B O two था, सैचुरेटेड हीमोग्लोबिन था, ये पहुंचता है टिश्यू साइट पर, यहाँ जाकर ब्रेक हो जाता है एच बी और ओ टू में, ठीक है। लेकिन मैंने तुम्हें क्या बताया, एच बी कभी भी अकेला नहीं रहता, एच के साथ रहता है। वो एच कहाँ से आया वो आप समझ में आएगा तुम्हें। कार्बन डाइऑक्साइड जो टिश्यू साइड में थी, ये with the help of diffusion दोबारा से आरबीसी के अंदर एंटर करती है। आरबीसी के अंदर प्रेजेंट होता है वाटर, ये वाटर से रिएक्ट करके बनाती है कार्बोनिक एसिड, और ये कार्बोनिक एसिड ब्रेक होती है H plus और बाइकार्बोनेट आयन में। बाइकार्बोनेट आयन इसका कहाँ निकल जाता है, प्लाज्मा में निकल जाता है, और जो H plus ion था वो दोबारा से हीमोग्लोबिन के साथ रिएक्ट करके बना लेता है एच एच बी, फिर दोबारा से वो यहाँ से ऑक्सीजन ला सकता है, ठीक है। तो जो बाइकार्बोनेट आयन बना ये प्लाज्मा से मूव करके दोबारा से आरबीसी के अंदर एंटर करता है, और जब ये एंटर करता है फिर ये जो H plus बचा था हमारा यहाँ पर, इससे रिएक्ट करके बनाता है एच टू सी ओ थ्री, फिर यह ब्रेक हो जाता है कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर में, वाटर दोबारा से रीयूज हो जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड हमारी एल्वियोलाई में वापस चली जाती है, ठीक है। तो ये फिनोमिना चल रहा होता है। अब तुम यहाँ देखो, यहाँ पर इसका आयनिक बैलेंस नहीं हो पा रहा है, किसका, आरबीसी का। तुम देख पा रहे होंगे यहाँ बाइकार्बोनेट आयन बन रहा है, तो यहाँ पर एक नेगेटिव चार्ज यहाँ से बाहर निकल रहा है, तो यहाँ पर कहाँ इसका आयनिक बैलेंस हो पा रहा है। तो यहाँ पर आयनिक बैलेंस करने के लिए जैसे ही यहाँ से बाइकार्बोनेट आयन बाहर निकलता है, एक क्लोरीन माइनस अंदर आ जाता है, प्लाज्मा से एक क्लोरीन माइनस अंदर आ जाता है। तो ये जो क्लोरीन माइनस अंदर आता है प्लाज्मा से, इसी को हम बोलते हैं क्लोराइड शिफ्ट या फिर हैमबर्गर फिनोमिना। ये क्यों आता है? जिससे आयनिक बैलेंस मेंटेन हो जाए। अब जरा तुम इसकी डेफिनेशन समझना, तुम्हें समझ में आ जाएगी। Exchange of chloride ion for a bicarbonate ion. जब बाइकार्बोनेट आयन बाहर जा रहा है तो एक क्लोरीन माइनस अंदर आ रहा है, to maintain the ionic balance. क्यों? ताकि जो इसकी आयनिक बैलेंस है आरबीसी की, ये मेंटेन रहे within the RBC and plasma is called chloride shift, और इसी को हम क्या बोलते हैं, क्लोराइड शिफ्ट बोलते हैं, ठीक है। एक दूसरी टर्म आती है रिवर्स क्लोराइड शिफ्ट या फिर रिवर्स हैमबर्गर फिनोमिना। क्या होगा, जैसे ही ये यहाँ पर एंटर कर जाता है एच बाइकार्बोनेट आरबीसी के अंदर, तो जो क्लोराइड था, ये क्लोराइड जो होता है ये यहाँ से बाहर निकल जाता है। जब ये क्लोराइड बाहर निकलता है तो इसको हम बोलते हैं रिवर्स क्लोराइड शिफ्ट या फिर रिवर्स हैमबर्गर फिनोमिनन, ठीक है। अब इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक आता है इसके अंदर, वो आता है रेगुलेशन ऑफ ब्रीदिंग। जरा देखते हैं रेगुलेशन ऑफ ब्रीदिंग को, बहुत सिंपल है। रेगुलेशन ऑफ ब्रीदिंग मैं तुम्हें यहाँ समझा रहा हूँ, लेकिन इसके प्रिंटेड नोट्स मैं अपने telegram channel पर अपलोड कर दूंगा। तुम Doctor's Education Point के telegram channel को जाकर सब्सक्राइब करो, ज्वाइन करो, जिससे तुम्हें सारे नोट्स वहां पर अवेलेबल हो जाएं। मैं तुम्हें सिर्फ यहाँ पर एक हिंट दे रहा हूँ, रेगुलेशन ऑफ ब्रीदिंग होती कैसे है। देखो, जो ब्रीदिंग होती है हमारी, ये एक इनवॉलेंट्री प्रोसेस है, ठीक है। ये एक इनवॉलेंट्री प्रोसेस है जो कंट्रोल कौन करता है, मेड्यूला ऑब्लोंगेटा।
लेकिन कभी-कभी क्या होता है, जैसे हम भागते हैं या फिर हम हाई ऑल्टीट्यूड पर जाते हैं तो हमारी जो ब्रीदिंग रेट है वो ज्यादा हो जाती है। अब जब ज्यादा हो जाती है तो वो किस तरीके से होती है, वो इसलिए होती है क्योंकि वहां पर हमारे ब्रेन के अंदर रिदमिक सेंटर प्रेजेंट होता है, ठीक है। और जो रिदमिक सेंटर प्रेजेंट होते हैं उनके अंदर कीमो रिसेप्टर्स होते हैं। यहाँ पर मैं तुम्हें बताता हूँ, देखो ऐसे ब्रेन के अंदर प्रेजेंट होते हैं रिदमिक सेंटर्स, और रिदमिक सेंटर में होती है कीमो रिसेप्टर्स। अब कीमो रिसेप्टर जो होते हैं हमारे दो टाइप के होते हैं, जरा ध्यान देना। एक तो होते हैं पेरिफेरल कीमोरिसेप्टर्स और दूसरे होते हैं सेंट्रल कीमोरिसेप्टर्स। जो पेरिफेरल कीमोरिसेप्टर्स हैं ये आर्टरी के अंदर प्रेजेंट होते हैं, आर्टरी के अंदर प्रेजेंट होते हैं। और जो सेंट्रल कीमोरिसेप्टर्स होते हैं ये हमारे ब्रेन में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अब ये क्या डिटेक्ट करते हैं, ये डिटेक्ट करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड को। जैसे ही हमारी बॉडी के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ जाती है तो ये जो रिसेप्टर्स होते हैं ये एक्टिवेट हो जाते हैं, और जैसे ही ये रिसेप्टर्स एक्टिवेट हो जाते हैं ये इंफॉर्मेशन सेंड कर देते हैं उसको। एक सेंटर और प्रेजेंट होता है हमारे ब्रेन के अंदर जिसका नाम है पॉन्स, ठीक है। पॉन्स के अंदर प्रेजेंट होता है न्यूमोटैक्सिक सेंटर, न्यूमोटैक्सिक सेंटर जो क्या करती है, इंस्पिरेशन को, इंस्पिरेशन का टाइम क्या कर देती है, कम कर देती है। मान लो हम सांस ले रहे थे दो सेकंड में, मानो हम तीन सेकंड में सांस ले रहे थे, तो इसका टाइम कम कर देगी। इसका टाइम कितना कर देगी, 1.5 सेकंड कर देगी, जिससे हमारा इंस्पिरेशन और जल्दी हो जाए और, और, और जल्दी से हम एयर को अंदर कर लें। दोबारा ये समझो, रेगुलेशन ऑफ ब्रीदिंग में समझने के लिए ज्यादा कुछ खास है नहीं, मैं बस तुम्हें इसका एक ऊपर से एक डेमो दे रहा हूँ, तुम अंदर से इसको इजीली पढ़ सकते हो जब मैं तुम्हें प्रिंटेड नोट्स प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। इसमें होता क्या है, देखो हमारे जो ब्रीदिंग है ये एक इनवॉलेंट्री प्रोसेस है, लेकिन इसे हम वॉलेंट्री भी कर सकते हैं, ठीक है। जो ये इनवॉलेंट्री प्रोसेस है ये कंट्रोल करता है मेडुला ऑब्लोंगेटा। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, हमें सांस तेज लेनी पड़ती है, तो उसके लिए क्या होता है, एक रिदमिक सेंटर प्रेजेंट होता है मेडुला ऑब्लोंगेटा में, जिसके अंदर प्रेजेंट होते हैं कीमोरिसेप्टर्स। वो कीमोरिसेप्टर दो टाइप के होते हैं, एक तो पेरिफेरल और एक सेंट्रल। सेंट्रल कीमोरिसेप्टर प्रेजेंट होते हैं ब्रेन के अंदर, पेरिफेरल प्रेजेंट होते हैं आर्टरी के अंदर। जो क्या डिटेक्ट करते हैं, ये सिर्फ उनका काम होता है डिटेक्ट करना कार्बन डाइऑक्साइड को। जैसे ही हमारी बॉडी के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा बढ़ती है तो ये रिसेप्टर्स एक्टिवेट हो जाते हैं और ये इंफॉर्मेशन सेंड कर देते हैं पॉन्स को। पॉन्स के पास एक सेंटर होता है न्यूमोटैक्सिक सेंटर और दूसरा होता है इसके पास एपन्यूस्टिक सेंटर। ये क्या करता है न्यूमोटैक्सिक सेंटर, जो इंस्पिरेशन का टाइम है वो कम कर देता है। मान लो मैं एक इंस्पिरेशन तीन सेकंड में ले रहा हूँ, जरा ध्यान देना, तीन सेकंड में ली मैंने। अब हम इसको एक्सपिरेशन कर रहा हूँ दो सेकंड में इस तरीके से, लेकिन ये क्या करेगी, वन पॉइंट फाइव सेकंड में इंस्पिरेशन करा देगी, इतनी जल्दी करा देगी, इतनी जल्दी जल्दी क्या कराएगी, हमें इंस्पिरेशन कराएगी, जिससे क्या होगा, हम सांस जल्दी जल्दी लेंगे। अगर हम नॉर्मली सोलह ब्रीथ पर मिनट ले रहे थे तो इसकी वजह से हम कम से कम पच्चीस से तीस ब्रीथ पर मिनट ले पाएंगे। तो ये क्या कर देती है, इंस्पिरेशन का टाइम कम कर देती है, जिससे हम सांस जल्दी जल्दी ले सकें। बात समझ आ रही है? अब इसके बाद तुम इजीली इस चीज को समझ पाओगे जब मैं तुम्हें नोट्स प्रोवाइड करवा दूंगा। इसके बाद अगला टॉपिक आता है इसके अंदर हाइपोक्सिया का। हाइपोक्सिया के ऊपर ही पांच नंबर का क्वेश्चन आ जाता है, लेकिन इसमें भी पढ़ने जैसा कुछ नहीं है। मैं तुम्हें भी इसका एक छोटा सा डेमो दे देता हूँ बस, बाकी तुम जब नोट से पढ़ोगे तो तुम्हें समझ में आ जाएगा। हाइपोक्सिया का मतलब होता है reduced availability of oxygen to the tissue. Generally होता क्या है, हमारा जो ऑक्सीजन है वो कौन यूटिलाइज करता है, वो टिश्यू यूटिलाइज करता है। अगर टिश्यू के पास ऑक्सीजन ना ना पहुंचे, इसको हम बोलते हैं हाइपोक्सिया। अभी जो हाइपोक्सिया होता है ये अलग अलग टाइप का होता है, जरा समझना। हमारी जो ऑक्सीजन है वो कहाँ पर प्रेजेंट है, पहली बार एयर में प्रेजेंट है, ठीक है। वो एयर से कहाँ जाती है, वो एयर से जाती है लंग्स में, इस तरीके से। और लंग्स से कहाँ जाती है, ब्लड में जाती है, ब्लड में, सॉरी डी, ब्लड में चली गई। और ब्लड के बाद कहाँ जाती है, फिर टिश्यू के पास जाती है, और टिश्यू इसको यूटिलाइज कर लेता है, टिश्यू इसको यूटिलाइज कर लेता है। अब जरा इसमें देखो समझने वाली क्या बात है। मान लो कोई बंदा हाई ऑल्टीट्यूड पर चला गया, जहां पर पहले से ही पार्शियल प्रेशर कम है ऑक्सीजन का, तो उसे ऑक्सीजन कम मिलेगी, और अगर उसे ऑक्सीजन कम मिलेगी तो टिश्यू तक ऑक्सीजन कम पहुंचेगी। तो ऐसे हाइपोक्सिया को हम बोलते हैं हाइपोक्सिक हाइपोक्सिया। इसे हम बोलेंगे हाइपोक्सिक हाइपोक्सिया। ऐसा हाइपोक्सिया को हम क्या बोलेंगे, हाइपोक्सिक हाइपोक्सिया, जब एयर में ही कम हो गई है ऑक्सीजन, ठीक है। अब मान लो किसी को हाइपोक्सिक हाइपोक्सिया नहीं हुआ, प्रेजेंट थी अच्छी खासी ऑलमोस्ट एयर प्रेजेंट थी एयर में, अब मान लो लंग्स तक पहुंच जाती है बिल्कुल सही ऑक्सीजन, ठीक है, सही पहुंच जाती है लंग्स के अंदर। अब होता क्या है, मान लो लंग्स से कहाँ जाएगी, ब्लड में जाएगी, लंग्स से कहाँ जाएगी, ब्लड में जाएगी। लेकिन किसी के ब्लड के अंदर हीमोग्लोबिन कम है, हीमोग्लोबिन कम है, तो क्या होगा, जो हीमोग्लोबिन के अंदर जो ऑक्सीजन का डिफ्यूजन होता है वो नहीं हो पाएगा, डिफ्यूजन नहीं हो पाएगा। क्यों? क्योंकि इसके अंदर हीमोग्लोबिन कम है। तो ऐसे में क्या होगा, टिश्यू के पास ऑक्सीजन कम पहुंचेगी, तो कंडीशन कौन सी आएगी, हाइपोक्सिया आएगी। लेकिन यहाँ पर खून की कमी होने से क्या आ रही है, हाइपोक्सिया आ रही है, इसलिए इसको हम बोलते हैं एनीमिक हाइपोक्सिया। इसको हम क्या बोल देंगे, एनीमिक हाइपोक्सिया। हाइपोक्सिया की डेफिनेशन समझ में आ गई ना तुम्हें? Reduce ability of oxygen to the tissue, tissue के लिए ऑक्सीजन कम होना। तो पहली कंडीशन क्या है, एयर में ऑक्सीजन कम हो गई। मान लो एयर में अच्छी खासी ऑक्सीजन है, लेकिन कहां पर कम हो गई, हीमोग्लोबिन में कम हो गई। ठीक है, बात समझ आ रही है। अब बात ये बात ब्लड की। ब्लड क्या करेगा, ट्रांसपोर्ट करेगा टिश्यू को। मान लो किसी को हेमरेज हो गया, या फिर किसी का एक्सीडेंट हो गया जिसकी वजह से ब्लड लॉस हो गया, या फिर कोई किसी का कार्डियक फेलियर हो गया, या फिर कोई सर्जिकल शॉक में चला गया, या फिर किसी के अंदर क्लोटिंग हो गई। मतलब कुल मिलाकर बात है, ट्रांसपोर्ट नहीं हो पाया किसका, ऑक्सीजन का। तो ट्रांसपोर्ट ना होने की वजह से जो हाइपोक्सिया आएगा उसे हम बोलते हैं स्टेगनेंट, स्टेगनेंट हाइपोक्सिया। क्योंकि यहाँ पर एयर में भी प्रेजेंट थी ऑक्सीजन, ठीक है, हीमोग्लोबिन के अंदर ही प्रेजेंट थी, लेकिन दिक्कत कहाँ आई, ट्रांसपोर्ट में आई। जो ट्रांसपोर्ट में दिक्कत आती है उसको हम बोलते हैं स्टेगनेंट हाइपोक्सिया। ठीक है, अब मान लो ट्रांसपोर्ट में भी दिक्कत नहीं आई, यहाँ पर भी एयर प्रेजेंट थी, हीमोग्लोबिन के अंदर ही प्रेजेंट थी, ट्रांसपोर्ट में भी कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आई, टिश्यू के पास ऑक्सीजन पहुंच गई, लेकिन मान लो टिश्यू ही डेड, डेड हो गया, किसकी वजह से, पॉइजन की वजह से। तो इस टाइप के हाइपोक्सिया को हम क्या बोलेंगे, हिस्टो। हिस्टो का मतलब होता है टिश्यू, हिस्टोटॉक्सिक हाइपोक्सिया, मतलब हमारा टिश्यू ही डेड हो गया पॉइजन की वजह से, तो वहां पर ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाई। तो ये सब क्या होती है, हमारी हाइपोक्सिया आती है, तो हमें ये सब पढ़ना पड़ेगा। अब इसके बाद एक टॉपिक आता है इसके अंदर आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन, ये लास्ट टॉपिक है बस, आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन। आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन में क्या होता है, जो नेचुरल रेस्पिरेशन होता है वो तो हम ले रहे होते हैं, लेकिन आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन का क्या मतलब क्या होता है, जो हम रेस्पिरेशन प्रोवाइड करवा रहे हैं सामने वाले पेशेंट को। तो जैसे तुमने नाम सुना होगा वेंटिलेटर का, ठीक है, वेंटिलेटर में क्या करते हैं, उसको रेस्पिरेशन हम करवाते हैं। या फिर तुमने कभी-कभी देखा होगा एक मैनुअल मेथड आता है जिसमें हम माउथ टू माउथ तो क्या करते हैं, ऑक्सीजन देते हैं। ठीक है, तो ये जो आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन है इससे भी ज्यादा कुछ खास पढ़ने का है नहीं, मतलब समझने का कुछ नहीं है। तुम एक बार अगर रीडिंग करोगे तो मैं समझ में आ जाएगा। मैं तुम्हें इसके भी नोट्स प्रोवाइड करा दूंगा, तुम इससे ही पढ़ सकते हो। ठीक है, बस आज की वीडियो में हम इतना ही रहने देते हैं। नोट्स telegram channel पर अपलोड कर दूंगा, तुम वहां जाकर विजिट करके इजीली नोट्स देख सकते हो। अगर तुम्हें ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करके जरूर जाना। मुझसे कुछ भी पूछना है कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। मेरे चैनल पर अभी विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो, जिससे मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। Okay, thank you so much.